नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Farming Duniya चैनल पर। भिंडी भिंडी इस साल थोड़ी हमारे यहाँ महंगी है और आपके यहाँ पता नहीं कैसी होगी, क्योंकि पिछले साल बहुत ही भिंडी लगाई थी लोगों ने, तो उस साल रेट नहीं मिला था, तो इस साल रेट अच्छा है मेरे हिसाब से। तो भिंडी कौन सी वैरायटी लगाना चाहिए और क्यों लगाना चाहिए और क्या उसमें ख़ास बात है, ये सभी समझेंगे आज के वीडियो में। तो कुछ हमने शॉर्ट लिस्ट की है भिंडी की वैरायटियाँ, तो हम आपको बताएंगे कि कौन सी वैरायटी में क्या खास बात है और क्यों आपको लगाना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं और बताते हैं आपके लिए कौन सी भिंडी आपके लिए सही रहेगी यदि आप भिंडी की खेती करना चाहते हैं, क्योंकि भिंडी का जो समय है वो आ रहा है, निकल भी गया है और आ भी रहा है। तो इस साल भी आपको लगाना है या अगले साल लगाना है, कभी भी आप वीडियो देख सकते हैं और लगा सकते हैं और वैरायटी का चुनाव कर सकते हैं। क्योंकि अब देसी बीज तो कोई नहीं लगाता है, वो आप लगाएंगे तो उसमें आप मार्केट में नहीं टिक पाएंगे, क्योंकि मार्केट में इतनी अच्छी क्वालिटी की आती है भिंडी, तो आप देसी वैरायटी लगाएंगे तो उसके आगे हाई बेड के आगे देसी आपकी नहीं टिकेगी, वो आपको रेट भी नहीं मिलेगा, ना आपकी बिकेगी। तो इसलिए कुछ वैरायटी निकाली है कंपनी ने, तो वो हम आपके लिए बताएंगे जिससे आप लगा करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भिंडी की हम आपके लिए पांच वैरायटियाँ बताएंगे, जिसमें से पाँच नंबर वैरायटी है बी एन आर कंपनी की नौ सौ नौ, बी एन आर नौ सौ नौ। छः सौ रुपये में आपको मिल जाएगी आसपास, छः सौ रुपये के आसपास। तो क्यों आपको लगाना चाहिए इस वैरायटी के लिए? तो उसमें अधिक शाखाएँ फूटती हैं, पहली बात। जो पीला मोज़ेक वायरस आता है भिंडी में वो नहीं लगता है, वो अधिक उत्पादन है और इसका अच्छा कलर है। और कलर की बात करें तो इसमें डार्क ग्रीन कलर है, मतलब ज़्यादा हरा गहरा होता है। और फल की साइज़ की बात करें तो दस से बारह सेंटीमीटर की लंबाई की साइज़ होती है फल की। और मोटाई की बात करें तो दो से ढाई सेंटीमीटर स्क्वायर मोटाई होती है इसकी। उसकी फ्रूटिंग की बात करें तो उसमें पचास से पचपन दिन में फ्रूटिंग स्टार्ट हो जाता है, इसकी तोड़ाई आप कर सकते हैं। अगली वैरायटी बात करें तो अगली वैरायटी है दीपिका, ये भी बी एन आर कंपनी की वैरायटी है, चौथे नंबर पर रखा है हमने इसके लिए। अधिक उत्पादन है इसका, सस्ती वैरायटी है, क्योंकि बी एन आर कंपनी बीज अच्छे देती है लेकिन सस्ते भी देती है, तो इसलिए मुझे कंपनी भी अच्छी लगी, तो आप इसको चुनाव कर सकते हैं। ढाई सौ ग्राम बीज की कीमत है दो सौ सत्तर रुपये के आसपास। और इसकी बात करें तो इसमें जो फल हैं वो जल्दी जल्दी आते हैं, मतलब तो जो पहले फल और दूसरे फल का जो अंतर होता है तो वो कम होता है इस भिंडी में। अधिक शाखाएँ इसमें भी निकलती हैं। इस भिंडी को मैंने लगाया है, बहुत ही अच्छी भिंडी है। लेकिन आपको बता दें कि सत्तर परसेंट आप से बीज काम करता है और तीस परसेंट आपकी मेहनत काम करती है। क्योंकि मैंने पहली साल इस वैरायटी को लगाया था अच्छा गोबर का खाद डाल के, तो ये वैरायटी मेरी दस महीने तक चली थी, मतलब जनवरी में काटा था मैंने इसके लिए। इतनी वैरायटी की कोई नहीं चली मेरे पास में। हरे कलर की भिंडी आती है अच्छी, और पैंतालीस से पचास दिन में ये फलने लगती है, तो ये थोड़ी सी अर्ली वैरायटी भी मुझे लगती है। और इसके फल की लंबाई की बात करें तेरह से पंद्रह सेंटीमीटर का फल आता है इसमें, तो आप इसका चुनाव कर सकते हैं। सस्ती अगली वैरायटी है सिजेंटा कंपनी की ओ एच एक सौ दो, इसका फल भी गहरा हरे रंग का होता है और बयालीस से पैंतालीस दिन में इसमें पहली तोड़ाई हो जाती है। मतलब ये बहुत ही अर्ली वैरायटी है भिंडी की मेरे हिसाब से। और इसकी प्राइस है आठ सौ रुपये के आसपास है एक पाव भिंडी की, तो आप इसको भी लगा सकते हैं और सिजेंटा कंपनी का बीज टेस्ट कर सकते हैं। अगली वैरायटी बात करें तो अगली वैरायटी है नब्बिया। ये यूपीएल मतलब गोल्डन की पेरेंट कंपनी यूपीएल की है नब्बिया। वही आपको एक हज़ार रुपये के आसपास आएगी, वो भी कितना, दो सौ बीस ग्राम के मतलब दो सौ ढाई सौ ग्राम के बीच के आसपास आपको एक हज़ार रुपये मिलेगा। लेकिन इसकी खास बात करें तो ये मतलब क्यों लगाना चाहिए आपके लिए, तो ये पीले मोज़ेक वायरस लगता है जो भिंडी है उसके लिए प्रतिरोधी किस्म है और चालीस से बयालीस दिनों फलने लगती है, मतलब अंगीठी किस्म है। उसका अधिक उत्पादन है। दो से चार ब्रांचें होती हैं पर प्लांट में, मतलब प्लांट जैसे ही नीचे से ग्रो करेगा तो डालें हैं वो फूट जाएंगी, कंजे फूट जाएंगे वहीं से पेड़ के पास में से। तो इसकी खास बातें आप इसको भी लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छी वैरायटी है। अगली वैरायटी की बात करें तो अगली वैरायटी है राधिका। ये भी गोल्डन एडवांटा कंपनी की वैरायटी है और जो इसकी ऊंचाई है मीडियम होती है, मतलब ज़्यादा छोटी भी नहीं होती, ज़्यादा हाई भी नहीं होती है। इसमें कल्ले ज़्यादा निकलते हैं, इसलिए कि जो हाइट है बहुत मीडियम रहती है, मतलब चार फीट तक पाँच फीट तक चली जाती है। उसके बाद उसमें कल्ले ज़्यादा निकलने लगते हैं तो इसकी हाइट ज़्यादा नहीं बढ़ती है। उसकी उत्पादन की बात करें तो हाई उत्पादन है इसका, मतलब अच्छा अधिक उत्पादन इसका। और दो से चार ब्रांचेस में भी निकलती हैं जब पहली बार तुड़ाई करने लायक हो जाए भिंडी तब। और इसकी बात करें उत्पादन की तो पैंतालीस से पचास दिन में इसका उत्पादन मिलने लगता है। और ढाई सौ ग्राम बीज आपको इसको ऑनलाइन अभी तेरह सौ में मिल रहा है, लेकिन आपको ऑनलाइन ऑफलाइन लेना है, मतलब दुकान से लेना है किसी, तो सोलह सत्रह सौ के आसपास में मिलेगा, पंद्रह सौ तक भी मिल सकता है। तो थोड़ी ये महंगी वैरायटी है, थोड़ी नहीं सबसे महंगी वैरायटी मुझे यही लगती है भिंडी में, राधिका भिंडी। लेकिन फलती बहुत अच्छी है, नंग नंग पर इसके फल आते हैं, बहुत ही अच्छा उत्पादन है इस वैरायटी का, तो आप इसको भी लगा सकते हैं। यही थोड़ी आपको महंगी वैरायटी लगानी है, अच्छी लगानी है तो। तो इसके अलावा भी आप और वैरायटी हैं, तो नंबर वन पर रखा है मैंने राधिका भिंडी के लिए, और नंबर टू पे है नब्बे, नंबर थ्री पे है ओ एच एक सौ दो, नंबर फोर पर है दीपिका। लेकिन आपको कम प्राइस में अच्छी वैरायटी चाहिए तो बी एन आर पर जाइए, और कम मीडियम प्राइस में मीडियम वैरायटी चाहिए तो सिजेंटा की लगा सकते हैं, और हाई प्राइस में और हाई क्वालिटी वैरायटी चाहिए तो आप गोल्डन सीड पर जा सकते हैं। तो इन कंपनियों को आप चुनाव कर सकते हैं। उसके अलावा जनबी भी लगा सकते हैं, ये भी बी एन आर कंपनी की है, चार सौ निन्यानवे रुपये में मतलब पाँच सौ के आसपास में आपको मिल जाएगी पाव भर भिंडी। यदि आपको रबी मौसम के लिए लगाना है, मतलब लेट बरसात में लगाना है, जैसे अगस्त सितंबर में लगाना है भिंडी आपको, क्योंकि आपकी जो जनवरी फरवरी दिसंबर तक चले, क्योंकि जब अच्छा रेट मिलता है तो आप ओ एच पाँच सौ संतानवे लगा सकते हैं सिजेंटा कंपनी की। ये रबी मौसम के लिए बताई गई है, सभी राज्यों में लगा सकते हैं आप इंडिया के।
तो कैसा लगा वीडियो? यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल के लिए। धन्यवाद।